Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो फ्रेंड्स, आज पता है क्या मैंने क्या किया कि आज जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम हम ना अभी अभी यहाँ पे इस मकान में शिफ्ट हुए हैं और शिफ्टिंग के चक्कर में मैं अपने जो प्लांट्स थे उन पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रही थी। तो मैंने क्या सोचा कि आज सारे काम एक तरफ करके मैं सबसे पहले अपने पौधों पे ध्यान देती हूँ। कहते हैं ना कि अगर इन पौधों का भी बच्चों की तरह ही ध्यान रखना पड़ता है, अगर इन पे ध्यान नहीं दोगे तो ये ख़राब होने के कगार पे आ जाते हैं। तो बस मैंने सोचा कि नहीं, आज मैं सारे काम एक तरफ, लेकिन आज मैं अपने पौधों को सबसे पहले ठीक करती हूँ। इनके लिए मैंने स्पेशल टाइम निकाला। मेरे पास ना किचन में ये काफ़ी सारे पैकिंग, जो खाना पैकिंग के ये आते हैं ना कंटेनर, ये हो रखे थे दो तीन, तो मैंने इनका भी यूज़ किया है अपने छोटे छोटे प्लांट्स लगाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो ये मैंने जो मेरा क्रिसुला का गमला है ना, ये काफ़ी भरा हो, हरा भरा हो रखा था, तो मैंने इनसे भी कुछ थोड़े से ये कट किए हैं लताएँ। और एक ये ना क्रिसुला के बीच में ही मैंने सिर्फ दो ही लीव्स का ये प्लांट लगाया था। वैसे मुझे ये नहीं पता कि इसको बोलते क्या हैं, तो मैंने आज इसको भी इस गमले से निकाल के ना इस छोटे से जो एक गमला टाइप बना लिया है इन कंटेनरों का, और इसमें छोटे-छोटे प्लांट्स लगाए लगा दिए हैं जो बहुत ही देखने में खूबसूरत लग रहे हैं। और एक मतलब ये मेरे पास ना तीन हो रखे थे, तो मैंने तीनों का यूज़ किया है। एक में मनी प्लांट लगाया है, एक में ये जो सेकंड नंबर पे आपको दिख रहा होगा साइड में रखा हुआ, मुझे इसका नाम नहीं पता भाई क्या बोलते हैं इसको, वो लगाया है। और इसमें एक में लगाई है ये क्रिसोला की सारी डंडिया करके। और ये क्रिसोला तो इतनी जल्दी, ये तो मुझे सबसे मेरा फेवरेट है मनी प्लांट और ये क्रिसोला, ये मुझे इतने अच्छे प्लांट्स लगते हैं ना बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि ना इनमें ज़्यादा क्या कहते हैं क्रिसोला में तो ऐसे ही इनको बस मिट्टी में ऐसे कर दो और ये सच में ही अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। तो बस मैंने इन तीनों को यहाँ पे लगा दिया है और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे जिस टाइम मैंने यहाँ पे बिल्कुल साफ़ सफाई करके इनको रखा था। और अब ना मैंने एक सबक ले लिया है भाई कि मैं कभी भी जो ये मिट्टी वाले या फिर जो सीमेंटेड गमले आते हैं ना, ये मैं कभी नहीं लूँगी जब तक मेरा अपना मकान नहीं हो जाएगा। क्योंकि ये मतलब जब मकान शिफ्ट करते हैं ना तो ये मतलब टूटने ही टूटने हैं और पैसे की ना वेस्टिंग है। तो मैंने क्या सोचा है, जब तक मेरा अपना खुद का मकान नहीं हो जाता, मैं या तो प्लास्टिक के गमले लूँगी या फिर जो मेरे पास इस तरह के जो कंटेनर होते हैं जो मतलब जिसमें मैं लगा सकती हूँ प्लांट, तो मैं उनका ही यूज करूँगी। प्लांट तो मैं ज़रूर लगाऊँगी क्योंकि ना मुझे बहुत शौक़ है प्लांट लगाने का। मुझे अच्छा लगता है कि ना जैसे ही अपना दरवाज़ा खोलो और सामने अगर हरे भरे पौधे दिखें तो मन ना सुबह सुबह खुश हो जाता है। तो बस ये देखिए मैंने सारे प्लांट को रख दिया एक साइड और यहाँ पे इतनी मिट्टी हो गई थी, होती है ना जैसे जब आप इस तरह का काम करते हो तो मैंने यहाँ पे पहले साफ़ सफाई की, फिर उन पौधों को धोया है, फिर उसके बाद उनको यहाँ पे रखा है। तो यहाँ पे कर रही हूँ मैं सारे में लगा दी है झाड़ू। और ये है संडे की वीडियो। तो बच्चों की बच्चों की भी छुट्टी थी तो बच्चे भी मेरी हेल्प करने में लगे हुए हैं। Abhinav काफ़ी हेल्प कराता है मेरी और साथ में मानू भी। तो मानू को ये था कि ना मम्मा मुझसे भी प्लांट लगा लो, लगवा लो। नीचे से जो थोड़ी बहुत मुझे मिट्टी की ज़रूरत पड़ी तो वो दोनों भाई फटाफट लेके आ रहे थे। और सच में बताऊँ तो ना बच्चे अगर हेल्प कराए ना तो काम और भी आसान हो जाता है। तो और बच्चों को ना मज़ा आता है इस तरह का काम करने में। मिट्टी में तो खासकर मानो तो पूरा मिट्टी में ना ऐसे ऐसे हाथ डाल के ना पूरा ऐसा लग रहा था उसको जैसे पता नहीं क्या मज़ा आ रहा है। तो बस देखिए यहाँ पे जितने भी प्लांट्स थे वो मैंने यहाँ पे रख लिए हैं और इनके पहले अच्छे से की धुलाई काफ़ी, मतलब जो इनके ऊपर थोड़ी सी जैसे धूल सी जम गई थी तो वो आ, क्या कहते हैं वो हटाई और इनको एक कपड़े की हेल्प से बिल्कुल कर लिया है साफ़। बाहर भी जैसे ना छींटे पड़ने से ना मिट्टी मिट्टी सी हो रखी थी, ये देखिए इस तरह से। तो मैंने इनको एक कपड़े से पोंछ के पूरा अच्छे से क्लीन कर लिया है। सारे पौधों की धुलाई करने के बाद अब आती है इनको इनकी जगह पे रखने की बारी। तो यहाँ पे से, मतलब जैसे मेन गेट है ना, मे जो अंदर जाने वाला, उसी के बराबर में की जो साइड वाली दीवार थी यहाँ पे विंडो के नीचे, मैंने यहीं पे सारे अपने प्लांट रखे हैं। और जिसके नीचे मुझे लगा कि ना मैं ये ढक्कन थे मेरे पास तो मैं वो रख सकती हूँ तो वो रखे हैं। इन जो ये छोटे छोटे थे इनके नीचे तो मतलब इनके ऊपर वाले तो थे तो उनको नीचे मैंने ज़रूर रखे हैं। और जी इसके साथ साथ प्लांट के का, का जो जितना भी मेरा काम था वो करने के बाद आज मैंने एक काम और किया जो मैं अभी आपको दिखाऊंगी। ये देखिए ये एक ना आ, मतलब ऐसे प्लास्टिक की सीट सी है जो आप जैसे सेल्फ वगैरह पे यूज़ करते होंगे आप भी अपने घरों में। तो ये मेरे पास ना रखी हुई थी काफ़ी दिनों से। पिछले मकान में तो ये यूज़ नहीं हुई क्योंकि वहाँ पे बिल्कुल भी ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी इस चीज़ की। लेकिन यहाँ पे क्या है कि ना जितनी भी ये वाश बेसिन है मतलब दो जगह दी हुई है, इनके इनके साइडों में इनके आसपास ना टाइल्स नहीं लगी हुई है। अगर टाइल्स नहीं लगी है तो फिर ना जैसे इनके पीछे की जो दीवार होती है अब पानी के छींटे पड़ने से ना वो गंदी दिखने लगती है। अभी तो देखो वाइट वॉश हो रखा है, अच्छा लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे यूज़ करेंगे तो वो चीज़ ना ख़राब लगने लगती है दीवार। तो मैंने क्या किया कि मैंने कि मैं मेरे पास अगर ये इस तरह की चीज़, मैं मेरे दिमाग में ना मतलब चल रहा था कि मैं क्या करूँ क्या करूँ, कैसे इसको ठीक करूँ। तो बस मैंने क्या किया कि ये मेरे पास रखी हुई थी तो मैंने यहाँ से इसको, इसके मतलब नाप लेके और इसको यहाँ पे ऐसे चिपका दिया है। और ये बाहर वाली वाश बेसिन है, ये कम यूज होती है, जो अंदर वाली वाश बेसिन है वो ज़्यादा यूज होती है। तो बस ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको कट करके लगा दिया है और जो डबल टेप आती है ना उसकी हेल्प से इसको यहाँ पे चिपका दिया है, पेस्ट कर दिया है। तो ये देखिए ये वाला जो प्लांट था ये भी मैंने वाश बेसिन के ऊपर ही रख दिया है। और कैसा लगा ये आइडिया मेरा आप ज़रूर कमेंट करके बताना। और ये है मेरे प्यारे प्यारे से प्लांट। लेकिन अभी यहाँ पे ना धूप शाम के टाइम बड़ी तेज़ आ जाती है, जिसकी वजह से मुझे ना यहाँ पे एक जो ग्रीन वाली वो आती है ना, कपड़ा सा आता है ग्रीन कलर का, वो लगाना पड़ेगा यहाँ पे। देखती हूँ लाऊंगी किसी दिन मार्केट जाएंगे जब। और ये मैंने खूब सारे कपड़े भी धुले थे जो आपको दिखा रही थी अभी। और अब आती है अंदर वाली वाश बेसिन पे भी लगाने की इस बारी इसको। तो बस हम तीनों देखो माँ बेटा लगे पड़े हैं ये सारा काम करने में। और जब ये काम हो गया था ना, मतलब मन इतना खुश हुआ ये देख के कि हाँ मतलब जो मैं चाह रही थी ना वो हो गया। और कहते हैं ना कि अगर आप कोई काम करने की ठान लो ना और तो वो काम हो जाता है। अगर आप सोचते रहोगे सोचते रहोगे तो देखो हो <laughs> नहीं होगा, लेकिन अगर आप कोई काम सोच रहे हो और वो हो जाए तो मन को ना बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो यहाँ पे ये लगी हुई थी जिसमें मैंने अपने ब्रश वगैरह सारा कुछ रखा हुआ था, वो हटाना पड़ा पहले क्योंकि उसको ना बहुत ही अच्छे से पेच पेचकस से ना कस के इसके पापा ने बहुत ही टाइट लगा दी थी ताकि वो गिरे ना। तो बस यहाँ के अभी हमने मेज़रमेंट कर लिया है दोनों ने, मैंने और अभी ने। और अब इसमें थोड़ा सा ना कट और ज़्यादा देना पड़ा क्योंकि इसके बिल्कुल वाश बेसिन के ना पास में दी हुई था मतलब स्विच वगैरह लाइट के, तो उसको भी बाहर निकालना था, जिसकी वजह से मैंने यहाँ पे पूरा अच्छे से इसको नाप के और इसको भी यहीं मतलब कट कर लिया था। और फिर वही सेम जैसे हमने अभी अभी बाहर वाला दिखाया, यहाँ पे डबल टेप टेप लगाई और इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो लेकिन ये बाहर वाली जो छोटी मतलब छोटी लगाई थी वहाँ पे तो चल गया था डबल टेप से, लेकिन यहाँ पे ये काफ़ी बड़ी है देखो दीवार पे ना, तो यहाँ पे ये बार बार फिर उतर रही थी क्योंकि प्लास्टिक सीट है तो थोड़ा सा ना डबल टेप से नहीं टिक पा रही थी। तो मैंने क्या किया कि छोटी छोटी जो जैसे तार को लगाने वाली वो नहीं आती है छोटी छोटी, क्या बोलते हैं उनको, कीले सी, वो मुझे यहाँ पे लगानी पड़ी थी। और अब था ये जो ब्रश का स्टैंड है इसको टांगने की बारी, तो इसको तो मैंने बहुत ही अच्छे से पेच कर दिया था और ये बिल्कुल नहीं हिल रहा था। और जबकि अब मानू को ना मतलब Abhinav को ना विश्वास नहीं होता कि मम्मा पापा की तरह इसको टाइट कर देगी, लेकिन मैंने ना करके दिखाया उसको, तो ये बेटा कर सकती हूँ मैं भी। तो ये देखिए ये भी हो गया है मेरा पूरा फुल एंड फाइन एकदम बढ़िया। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।